अगर आप लोगों के आंगन में भी उग आये हैं ये पौधा तो कभी न करें उखारने की गलती क्योंकि इस पौधे में हैं सेहत के काफी सारे खजाने फ्रेंड्स इसके भारे में बताने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी मेरे चैनल शामा टिप्स को सब्सक्राइब करें दुनिया में वैसे तो कई तरह की चीजें होती हैं, कुछ चीजें लोगों की जरुवत की होती हैं, तो कुछ चीजें बेकार में ही होती हैं वैसे ही होते हैं पेड़ पौधे, जो कि कुछ पेड़ पौधे लोगों के काम में आते हैं और कुछ पेड़ पौधे बेकार में उगाते हैं, जो कोई ना फल देते हैं और ना ही लकडी देते हैं इस तरह के पौधों को हम ज़्यादतर अपने घर या घर के आसपास से उखाड कर फैंग देते हैं वहीं इन में से एक ऐसा पौधा है जो कि हमारे घर के आसपास उगा होता है और हम उसे बेकार समझ कर उखाड कर फैंग देते हैं इस पौधे का नाम पसनेल है इसे कुलफावे कहते हैं कई लोग इसे जगली पौधा समझ कर उखाड कर नोच कर फैंग देते हैं आप लोगों को जानकर बहुत हैरानी होगी कि इस पौधे में बिटामिन D की भरकुर मात्रा होती है साथ ही इस पौधे की खाशत है कि इसमें न्यूट्रिंट्स भी पाए जाते हैं फ्रेंट्स आप इस पौधे की खामिया जानकर इस पौधे को कभी भी उखाड कर नहीं फैंकेंगे तो चलिए फ्रेंट्स मैं आपको बताऊंगी इस पौधे की फाइदे के बारे में ओमगा 3, fatty acid, मचली, अंडा और फिश ओयल सप्लिमेंट से मिलता है यह हार्ट जैसे बीमारी से बचाता है साथ ही इससे आपकी बॉड़ी में बीमारियों से लगने की चमता भी बढ़ जाती है दूसरा जो हमें इसका फाइदा होता है वो है ब्लड प्रेशर वालों के लिए इस पौधे की पत्यों में काफी मात्रा में पोटेशियम होता है इस कारण इन पत्यों को खाने से आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है यदि आप इसको रोजाना अपनी डाइट में शामिल करेंगे तो कभी भी बॉडी में कैलसियम और मैधनिशयम की कमी नहीं होगी इसका मतलब है कि आपके हड़ियां और दांत मजबूत रहेंगे तीसरा जो इसका फाइदा है वो है इसमें आईरन की भरपूर मात्रा होती है इसकी पतियां खाने से आपकी बॉडी हाइडरेट रहेगी मतलब आप रहेंगे हेल्थी और एनरजेटिक परसलेन में 93% पानी मौजूद होता है परसलेन को अपनी डाइट में शामिल करने से आपको काफी अच्छी नेंद आएगी इसका कारण है इसमें मौजूद मेलाटोनिंग ये आपकी बॉडी में नेंद के लिए जिम्मेदार फंक्शन को रेगुलेट करता है वेजेटेटियन लोगों को मेट की जगव इससे ही आईरन मिल जाता है फ्रेंट्स ये इंफोमेशन थी कैसे एक छोटा सा पोधा जिसे हम लोग बेकार समझ लेते हैं वह हमारे लिए कैसे एक वरदान के तरह साबित हो जाता है आप लोगों को मेरे द्वारा देगे ये हेल्थ इंफोमेशन कैसी लगी प्लीज अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे जरूर बताएं और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें अपने प्रिंट्स के साथ मेरी वीडियो को शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्यो फॉर वाचिन माई रिवीडियो